नमस्कार दोस्तों बेसिक कंसेट्स इन मैट्स इसको कर डाला तो मैट्स के लाइब जिंगल आला ऐसा मैंने क्यों कहा है यह अभी आपको अभी यह समझ में आएगा जब एक इसेप्ट जो है वो सभी क्लियर हो जाएंगे तब समझ में आजाएगा देखिए ज्यादा तर जो जो कंसेट्स हैं उन मैं जो आगे बताने वाला हूं उनमें बहुत कंफीजन है तो वो कंफीजन दून कर दूर करने के लिए मैंने एक वीडियो बेसिक कंसेट्स का बहुत दिनों से सुच रहा था कि बनाओ तो यह अभी बनाने जा रहा हूं तो सबसे पहले आप सभी को अ सबसे पहले बेसिक कंसेट्स हैं इंपोर्टन्ट है टेबल्स अब जो बच्चे 8,9,10 में आ गए हैं उनको लगता है कि यार टेबल हम टेबल हम अभी 8,9,10 में आ गए तो टेबल करने का इसलिए हम 8,9,10 में आ गए क्या ऐसा उनका कहना हो सकता है लेकिन अगर टेबल नही यह है कि आप जो पती जो बनाने जा रहे है जो गेहूं है उनको पीसने से पहले ही आप रोटी बनाने जा रहे हो ऐसा काम होया हुआ तो हमें 20 तक टेबल जो हैं वह important है अब इसको learn करने का आसान तरीका आपको बताओं एक 10-15 दिनों में 20 तक आपको आसाने से learn हो जाएंगे क्योंकि आप standard 1, 2, 3 में आप एक कर चुके हैं लेकिन आप वो कुछ कारण से बूल गए हैं तो इनको ना बूलने के लिए हमें एक महीने तक लगादार हर दिन 10 मिनिट लेंगे जादा से जादा maximum 10 मिनिट और कुछ बच्चे तो 2-4 मिनिट में ये कर देते हैं पांच मिनिट में ये 20 तक लिखना हो जाता है अगर आपको पूरे अच्छे तरह से याद हो गए एक बार याद कर लिए तो उसको छोड़ना नहीं मेना या दो मेने तक उसको हर दिन सुबह लिखना है तब देखिए आप 20 तक पिर बाद में कभी नहीं बूलेंगे तो हर महीने में एक आप दस दिन पांच दिन रोन सकते हैं या आठ दिन में एक दो तिन बार ये 20 तक आप लिखो हर बार तो ये आपको असने से लर्न हो जाएंगे टेबल्स लर्न होने के बाद है addition, subtraction, multiplication और division के rule तो देखिए पहले हम addition, subtraction के rule लेंगे तो बहुत से बच्चों को ये confusion बहुत है कि addition कभ करना है, subtraction कभ करना है और उनका multiplication के rule कभ करना है addition, subtraction के जो rule है वो multiplication और division से अलग है rules for addition and subtraction देखिए rule क्या है same sign है तो addition different sign है तो subtraction same sign के लिए हम addition different sign के लिए subtraction करना है और जो result आएगा इन दोनों में भी जो result आएगा उसको हमे greater number का sign देना है तो मैंने कुछ यहाँ पर example दिये है देखिए 3 plus 7 इनकी तो हम addition करते हैं लेकिन क्यों करते हैं क्योंकि 7 का sign plus 3 का sign plus sign plus है तो दोनों के हमें addition करने हैं 3 plus 7 10 देखिए same sign के लिए addition करनी है addition है और subtraction है operations है जो कि हमें करने है तो 7 plus 3 10 और जो result आएगा उसको हमें greater number का sign 7 और 3 में greater 7 तो उसको sign plus plus को sign यहाँ पर नहीं लिखने की लिखने के जुरुत नहीं है लिखना नहीं है तो plus 3 minus 7 अब देखिए different sign हो गया तो हमें subtraction करना है 7 से 3 minus करो 4 और greater number 7 उसका sign लो minus यहाँ पर minus 3 plus 7 different sign subtraction करो 7 minus 3 4 greater number greater number का sign 7 plus plus लिखने के आवशकता नहीं है अभी दोनों का sign सेम है 7 plus 3 10 greater number 7 और उसका sign minus तो यहाँ पर minus आएगा अब इनको multiplication और division के rule के साथ combine नहीं करना है वो अलग है यह पहले इस type की जो question है वो आप पहले 10 दिन solve करो 5 दिन करो 5 दिन में clear हो जाएगे सब idea आपको इसके बाद फिर multiplication division के लिए करो आप इक class का जो है वो चलने दो parallely लेकिन उसके साथ यह भी जो मैंने बता है basic concept के लिए अगर आपके बहुत कम मार्स आ रहे हैं या interest नहीं आ रहे है match में तो यह पहले करना है फिर उसके बाद इस type की जो question है वो आप पचास solve कर सकते हो हर दिन यह 10 solve करो यह 8 solve करो ऐसे type की दो दो question लेने same sign, different sign, greater number के एक बार minus smaller number के एक बार minus ऐसे एक 10-15 बार करो आपको यह जो rule है वो आसाने से आ जाएगा फिर हम देखेंगे multiplication and division का rule rules for multiplication and division अब multiplication and division के rule देखिए plus into plus plus होगा minus into minus plus होगा minus into minus plus होगा अब इसको addition subtraction के rule के साथ combine नहीं करना है या उसके साथ confusion नहीं करना है अब जो division होगा division में भी same rule है same sign है तो उनका division plus आएगा same sign है तो उनका division plus आएगा different sign है तो उनका division minus आएगा different sign है तो उनका division minus आएगा अब multiplication कब कब करना है देखिए है जब हमें ऐसे numbers दिये गए हो minus 3 bracket into minus 4 तो इन दोनों के bracket के बीच में जब sign नहीं है तो यहाँ पर हमें multiply करना होता है तो minus 3 और minus 4 का जब हम multiply करेंगे तो जो rule है minus into minus same sign वो rule जो है वो use करेंगे अब देखिए मैं यहाँ पर कुछ example लेता हूँ plus 3 into plus 7 अब दोनों का sign plus है तो plus into plus plus आता है 7 into 3 21 minus into minus दोनों का sign सेम है तो हमें यहाँ पर minus into minus plus और 7 into 3 21 plus 21 अंसर आएगा minus into plus minus 7 into 3 21 plus into minus minus 7 into 3 21 जब हमें number का multiplication करना है उसी के साथ हमें number के जो sign है उनका भी multiplication करना है और जो result आएगा उसको लिखना है अब यहाँ पर देखिए minus 3 minus 7 इन में multiplication है अगर sign नहीं भी होता तो हमें multiplication ही करना है अब multiplication कब नहीं करना है देखिए minus 3 यहाँ पर plus और minus 7 यहाँ पर दिया गया हो अब क्या करना है देखिए जब दो sign एक साथ आजाएं 2 sign ब्लस और minus दो साथ आजाएं तब उनका multiplication करना है तो minus 3 यहाँ पर लिखो plus और minus इन दोनों का multiplication करने के बाद यहां पर minus और फिर यह 7 होगा तो यह bracket है जो है multiply करने के बाद cancel हो जाएगा तो minus 3 के बार भी plus sign है plus into minus minus 3 minus 7 तो यह होगा अब देखें यहां पर multiplication नहीं करना है अभी अभी क्या करना है यहां पर multiplication sign नहीं तो addition subtraction करो यूज करना है तो same sign है तो इनके addition करो 7 plus 3 10 greater number का sign लो minus 10 तो यह ही है बच्चों देखें अब इस type के जो question है multiplication के आप यह question एक 10-15 बार कर लीजिए addition subtraction के अलग लेकिन जब आप addition subtraction के कर रहे हो वो ही continue जब तक पूरे समझ में नहीं आ जाए तो वही करो फिर multiplication और division के लिए लो सेम division के लिए rule है अगर समझे हो हम यहाँ पर 21 divided by 7 ले तो 3 आएगा अब समझे हो यहाँ पर minus 21 divided by minus 7 हम ले तो यह plus 3 आ जाएगा minus divided by minus plus 7 3 जा 21 अब minus 21 divided by plus 3 होगा तो यहाँ पर minus 7 आ जाएगा और minus 21 divided by minus 3 होगा तो minus plus divided by minus minus 7 3 7 जा 21 तो यह division multiplication addition subtraction के लिए अलग rule है multiplication division इन में confusion आप नहीं होना चाहिए अगर हो रहा है फिर भी तो और question ज्यादा solve करने की जरुरत है तो उम्मिद है कि यह plus minus के जो concept है यह आपको फूरी अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है इसमें और भी तो आप comment कर सकते हैं फिर इसके बाद जो fraction के एडिशन से fraction होते हैं उनके rule हम लेंगे जिसके जिसे की बहुत मतलब जिसमें बहुत सारे बच्चों को confusion होता है और इसी को जैसे match जो है वो पूर बनता रहता है तो आपको याद रखना है हर दिन table लिको सुबह अगर उठे हैं आप school को जाने से पहले एक 10 minute आप tables को दें तो बहुत अच्छा होगा अब मैं तो यह मानता हूँ जैसे की cricket खेलें तो cricket शुरू करने से पहले जो भी players हैं वो stretching करते हैं body जो muscles हैं उनको stretch करना पड़ता है जिसे की आगे injury ना हो और अच्छी तरस से उनको खेल सके मैच में भी ऐसा ही है जो टेबल लिखना है ना मैच ही नहीं आपका मतलब पूरी पड़ाई आपकी सुधार देंगे यह तेबल हर दिन अगर आप 10 minutes भी टेबल को देते हैं तो इससे का होता है कि mind की stretching जो है वो हो जाती है तो पूरा दिन जो भी आप पड़ाई करोगे उसमिज में आपको आज जाएगी और मैंड जो है वो थोड़ा फ्रेश रहेगा नींत उतनी भी अच्छी मतलब जुर्य है साथ आठ गंटे साथ या आठ गंटे कम से कम बच्चों को होने ही चाहिए जो 8-9-10 में है बहुत से मता पिताओं को लगता है कि यार यह नहीं सुना चाहिए अब टेंथ क्लास है तो तुर सुना ही नहीं चाहिए हो चार-पांच गंटे की बस होगी लिकिन ऐसा नहीं है मिनिमूम छे गंटे हैं लेकिन मैं कहता हूँ कि साथ गंटे नींद लगने में या आदा गंटे लग जाता है कभी कभी तो एक साथ गंटे या आठ गंटे तक सुना चाहिए और पूरा जो दिन है वो पूरा अब अच सब्सक्राइशन, मल्टिप्लिकेशन, सब्ट्रेक्शन, डिविजन के जो रूल है वो लेंगे थैंक्यो पढ़ाई करते रहे हैं मसत रही है